हम बाग करेंगे संबंधों कर, क्योंकि जगत का सारा वहवार संबंधों पटिका है, कहीं पारिवारिक संबंध होता है, तो कहीं कारोबार का संबंध होता है, पिता पुत्र का संबंध और पती पत्नी के संबंध में अंतर प्रतीत होता है, मित्रों के संबंध में और कारोब बहुत जलदी कड़वे प्रतीत होने लगते हैं क्या ऐसा नहीं होता क्या हमारे अधिक्तर संबंध बोज नहीं बन जाते जीवन पर ऐसा होता क्यों है संबंध वास्तव में क्या है कुछ संबंध का आधार प्रेम पर होता है तो अन्य संबंध का आधार लाब पर फिर भी सारे संबंध अंत में टूटने क्यों लगते हैं एक वेक्ति जब दूसरे से बंध जाता है तो उसे बंधन कहते हैं किंतु दो व्यक्ति जब एक दूसरे से बंधे होते हैं, तो उसे संबंध कहते हैं, सम अर्थात समान और बंध अर्थात बंधन, घोड़े और उसके सवार के बीच संबंध नहीं, वहां केवल घोड़ा बंधन में हैं, सवार मुक्त है, संबंध में दो व्यक्ति एक ही प्रकार से बंदे होते हैं अर्थाद प्रतेग संबंध में दोनों व्यक्ति कुछ प्राप्ट करते हैं पिता यदि पुत्र को परवरिश देता है तो पुत्र भी पिता को प्रेम और गर्व देता है बड़े होकर वही पुत्र यदि पिता को संभालता है, तो बदले में वरिद पिता मार्कदर्शन देता है ऐसा ही प्रतेक संबंध में होता है न आदान यानि प्राप्त करना और प्रदान यानि देना ऐसे आदान प्रदान की असमानता दिखाई दे तो वो ब्रह्म है बास्तव में जहां असमानता नहीं होती वहीं संबंध होता है और संबंध में कड़वाहट का कारण भी उसी से समझ में आ जाता है जब भी दो में से कोई एक वेक्ती अपने प्रदान का महत्व अधिक मानने लगता है तो संबंध कच्चा हो जाता है अपने सारे संबंधों को देखी और परखिए यदि कड़वाहट है तो अवश्य आप आएंगे कि आपका अपना अहंकार बढ़ गया है जब भी संबंध में किसी एक का अहंकार बढ़ जाता है तो वो संबंध दूसरे के लिए बोज बन जाता है जैसे फ्रेम के लिए मांग विश है ठीक वैसे ही अहंकार किसी भी संबंध के लिए जहर है